हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? आई होप आप सभी लोग बहुत अच्छे होंगे। तो आप ही लोगों की डिमांड पे ये वीडियो आज फाइनली आप लोगों तक पहुंच रहा है। मोस्ट अवेटेड वीडियो है और इस वीडियो में हम लोग जानेंगे, जैसा कि आप यहाँ देख भी सकते हैं कि यूपी बीएड के कॉलेज की लिस्ट जानेंगे और वो भी गवर्नमेंट, सरकारी और एडेड के बारे में। आप सभी स्टूडेंट जो इस साल के लिए प्रिपरेशन कर रहे हैं या अगले साल के लिए भी कर रहे हैं, उनके लिए ये मोस्ट इंपॉर्टेंट हो जाता है कि आपको पता तो चले कि ऑल ओवर यूपी में कितने सरकारी और एडेड कॉलेज हैं जिसके लिए हम आप तैयारी करते हैं या आप तैयारी कर रहे हैं। तो सबसे पहले हम लोग इस वीडियो में जानेंगे कॉलेज की लिस्ट और इस कॉलेज में कॉलेजेस के नेम, नेम वाइज जानेंगे, एफिलिएशन वाइज जानेंगे, टाइप्स जानेंगे। टाइप्स का मतलब ये होगा कि वो ओनली फॉर फीमेल है, को एजुकेशनल है, माइनॉरिटीज़ के लिए है, ये भी जानेंगे। seats जानेंगे, ग्रुप वाइज सीट जानेंगे और फ़ी जानेंगे। फाइनली आपको मैं इस वीडियो में एक डेमो दिखा देता हूँ, कुछ इस टाइप का आपको दिखेगा और कुछ इसी टाइप पे हम लोग बात करेंगे। इससे पहले स्टार्ट करने से पहले मैं आप सभी लोगों को बता दूं, इसमें हम लोग ऑल ओवर यूनिवर्सिटीज़ की बात करेंगे। डिस्ट्रिक्ट वाइज कॉलेज बताना पॉसिबल नहीं हो पा रहा है क्योंकि कुछ कुछ डिस्ट्रिक्ट्स में कम है, ज़्यादा है। तो आपको सिर्फ एक काम करना है, आपको पता करना है कि आपके डिस्ट्रिक्ट में किस स्टेट यूनिवर्सिटी का एफिलिएशन है, मतलब जो आपके डिस्ट्रिक्ट में कॉलेजेज हैं उनका एफिलिएशन किस यूनिवर्सिटी से है, उसी वाइज से हम लोग इस वीडियो को देखेंगे। फर्स्ट ऑफ ऑल हम लोग बात करते हैं M G K V P Mahatma Gandhi Kashi Vidyapeeth के एफिलिएटेड गवर्नमेंट और एडेड कॉलेजेस की। तो पहले में आप नाम देखेंगे, कुछ नाम मैं बहुत जल्दी पढ़ूंगा, कुछ आप लोग जो अगर आपके लिए इंपॉर्टेंट होगा आप उसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। फर्स्ट ऑफ ऑल आप देख सकते हैं यहाँ हरिश्चंद्र, जो इसको हरिश्चंद्र पीजी कॉलेज के नाम से जाना जाता है, ये एडेड है, इसकी फ़ी आप देख सकते हैं। आपको बता दें ये आर्ट्स एंड कॉमर्स, आपको जहाँ एसी मिलेगा, एसी आर्ट्स एंड कॉमर्स की seats मिलाकर 76 है और यहाँ 24 जो है वो है साइंस और एग्रीकल्चर। ये चीज़ें मैंने पिछले वीडियोस में बताई है। फ़ी आप देख सकते हैं चौंतीस सौ पैंसठ रुपये, ये ध्यान देना है। एक और मोस्ट इंपॉर्टेंट यहाँ पॉइंट आता है ईडब्ल्यूएस के लिए। जो भी ईडब्ल्यूएस के स्टूडेंट्स हैं आपको बता दें कि आपकी seats जो है, अगर इनकी seats कैलकुलेट करें ओवरऑल तो 100 होगी, और ईडब्ल्यूएस की seats क्या होती है कि वो पहले से इंक्लूडेड नहीं होती है, जितनी seats है एडिशनल 10%, मतलब इस कॉलेज में टोटल जो एडमिशन होगा वो 110 होगा, ईडब्ल्यूएस एडिशनल होगा। इसको मैं एक बार फिर से बताऊंगा लास्ट में, ठीक है। तो यहाँ आप देख सकते हैं, अब आप देख सकते हैं यहाँ पे केबीपीजी कॉलेज मिर्जापुर में है, ये भी एडेड नेचर का है। लाल बहादुर शास्त्री पीजी कॉलेज मुगल सराय में है, ये एफिलिएटेड है एमजीकेवीपी से। और महात्मा गांधी काशी विद्यापीठ ये मेन कैंपस है। यहाँ नंबर भी दिए गए हैं, अगर आपको इससे रिगार्डिंग और कोई इन्फॉर्मेशन चाहिए या इन फ्यूचर चाहिए होगी तो आप इन नंबर्स पे कॉन्टेक्ट भी कर सकते हैं, ये ऑफिशियल नंबर है।
उसके बाद उदय प्रताप कॉलेज वाराणसी, जिसको यूपी कॉलेज के नाम से आप लोग जानते हैं। फिर के एन राजकीय पीजी कॉलेज ज्ञानपुर, संत रविदास नगर में, भदोही में ये सिचुएटेड है गवर्नमेंट कॉलेज। एक और वाराणसी के स्टूडेंट्स के लिए ये इंपॉर्टेंट है, आदर्श जनता महाविद्यालय जो है ये चुनार में है। ये हालांकि सेल्फ फाइनेंस लिखा है, लेकिन यहाँ के फ़ी जो है वो थोड़ी कम लगती है। तो जो भी स्टूडेंट्स यहाँ से संबंधित हो या इस कॉलेज के अगल बगल, वो पता कर सकते हैं इसके बारे में। अब हम लोग नेक्स्ट यूनिवर्सिटी के बारे में बात करते हैं। वीडियो को हम लोग बहुत जल्दी आ, कवर करेंगे सारे पॉइंट्स को। दूसरे नंबर पे है लखनऊ यूनिवर्सिटी। तो लखनऊ यूनिवर्सिटी में आप देख सकते हैं कि कितने एडेड कॉलेजेस हैं। आप एक देख सकते हैं क्रिश्चियन ट्रेनिंग कॉलेज जो है डिपार्टमेंट ऑफ, ये मेन कैंपस का है आ, लखनऊ यूनिवर्सिटी के। उसके बाद है इसाबेला थॉबर्न कॉलेज जो है, जय नारायण पीजी कॉलेज है। उसके बाद खुनखुन जी गर्ल्स डिग्री कॉलेज है, फिर महिला विद्यालय डिग्री कॉलेज है अमीनाबाद लखनऊ, फिर नवयुग कन्या डिग्री कॉलेज है जो कि है राजेंद्र नगर लखनऊ में। यहाँ आप seats देख सकते हैं, कुछ माइनॉरिटीज़ के लिए है, माइनॉरिटीज़ में कुछ सीटें रिजर्व होती हैं, इसका ध्यान रखेंगे। बाकी यहाँ ये जो लिखा है इंस्टीट्यूशनल की कैटेगरी, उसमें ये दिखा लिखा गया है कि को एजुकेशनल का मतलब जहाँ मेल और फीमेल मतलब बॉयज़ एंड गर्ल्स दोनों लोगों का एडमिशन होता है, और जहाँ ओनली फॉर फीमेल है ये आप समझ सकते हैं कि ये गर्ल्स कॉलेजेस है या गर्ल्स केवल गर्ल्स का एडमिशन होता है। तो ये आप ध्यान रखिएगा और आगे की लिस्ट में। अब हम लोग नेक्स्ट यूनिवर्सिटी की बात करते हैं। तो नेक्स्ट यूनिवर्सिटी में नाम आता है राम मनोहर लोहिया यूनिवर्सिटी का, जो कि है अयोध्या में, जिसका पुराना नाम फैजाबाद है, आप सभी लोग जानते होंगे, हिंदी में भी नाम गिवन है। यहाँ पे आप देख सकते हैं B N K B P G college जो है अकबरपुर अंबेडकर नगर में है, K N I P S S महाविद्यालय सुल्तानपुर में है, फिर K S Saket P G college Ayodhya में है, किसान कॉलेज किसान पीजी कॉलेज जो है वो बहराइच में है, उसके बाद L B S P G college Gonda में है, R R P G P college जो है वो अमेठी में है, और राम रामनगर पीजी कॉलेज जो है वो रामनगर बाराबंकी में है। तो ये इतने एडेड कॉलेजेस हैं राम मनोहर लोहिया से। यहाँ पे आप देख सकते हैं ये सभी एडेड नेचर के हैं, यहाँ गवर्नमेंट कॉलेज नहीं है। उसके बाद सारे को एजुकेशनल है, फ़ी आप देख सकते हैं, और seats मैंने आपको बता दिया कि ये जो स्लॉट है आर्ट्स एंड कॉमर्स का है, बाकी ये साइंस एंड एग्रीकल्चर का है। आप स्लॉट्स को भी देख सकते हैं, स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं, उसके सामने उसकी फ़ी देख सकते हैं। जहाँ कुछ इंपॉर्टेंट होगा मैं बता दूंगा आपको। फ़ी यहाँ देख सकते हैं, सबसे सस्ता जो है वो यहाँ पे है, छब्बीस सौ छब्बीस रुपये जो लगेगा वो है K S Saket PG college Ayodhya में, ठीक है। उसके आगे हम लोग बढ़ते हैं, नेक्स्ट यूनिवर्सिटी को देख लेते हैं, वो है डीडीयू, जिसको दीनदयाल उपाध्याय गोरखपुर यूनिवर्सिटी के नाम से जानते हैं, गोरखपुर में सिचुएटेड है। यहाँ ज़्यादा नहीं, पांच कॉलेज हैं, जैसा आप देख सकते हैं। बाबा राघव दास पीजी कॉलेज देवरिया में है, एडेड नेचर का है, पाँच हज़ार फी है। और बुद्धा पीजी कॉलेज जो है वो कुशीनगर में है, और दिग्विजय नाथ जो है पीजी कॉलेज जो है वो सिविल लाइंस में है और ये मेन कैंपस का ही है डीडीयू का मैंने एक वीडियो में आप लोगों को बताया भी था। ये आप देख सकते हैं सारे एडेड नेचर के हैं, सारे को एजुकेशनल भी हैं ये एडेड कॉलेजेस और seats आप देख सकते हैं फ़ीस सबकी फाइव थाउज़ेंड है। ये कॉमन है यहाँ, आप ये एक चीज़ ये भी नोटिस कर सकते हैं। उसके बाद हम लोग देखते हैं next university Chaudhary Charan Singh university और इसका पुराना नाम जो है मेरठ यूनिवर्सिटी है। आप लोगों को फिर से बता दें, जो भी स्टूडेंट्स इन जो भी मैं यूनिवर्सिटीज़ बता रहा हूँ, उनसे बिलोंग करते हैं या उनके कॉलेजेस उनसे एफिलिएटेड हैं तो वो स्क्रीनशॉट ले लें और उसको आराम से देख सकते हैं, बाकी को इग्नोर भी कर सकते हैं। अब हम देख देख लेते हैं चौधरी चरण सिंह यूनिवर्सिटी मेरठ की। यहाँ पे आप देख सकते हैं ढेर सारे एडेड और गवर्नमेंट, यहाँ दो गवर्नमेंट कॉलेज हैं तो इंपॉर्टेंट हो जाता है। पहले तो है चौधरी ट्रिपल एस कॉलेज, ये मच्छारा मेरठ में है, फिर डीएवी पीजी कॉलेज मुजफ्फरनगर में है। आप ये देख सकते हैं सारे एडेड नेचर के हैं, ये लास्ट के दो गवर्नमेंट नेचर के हैं। उसमें बाद एनएएस कॉलेज जो है मेरठ कॉलेज है, इसके बाद जेवी जैन कॉलेज है, डीजे कॉलेज बड़ौत में है, बागपत में है, यहाँ आप देख सकते हैं। एनआरई कॉलेज है, खुर्जा एमवीएल कॉलेज है, गाजियाबाद है, के एम मायावती गवर्नमेंट महिला कॉलेज जो है, महिला पीजी कॉलेज, ये आ, बदला बदलपुर लिखा है, जीबी नगर। आपको बता दें, आपको एक फैक्ट बता दें, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है। ऑल ओवर इंडिया, मैं तो कहूँ ऑल ओवर वर्ल्ड, सबसे सस्ता जो बीएड है वो यही है। यहाँ की फ़ी आपको जान के हैरानी होगी, हंड्रेड रुपीज़ है, सिर्फ हंड्रेड रुपीज़ में। और मेरठ एक ऐसी लोकेशन है, जो भी स्टूडेंट्स मेरठ में करना चाहते हैं, आपको बता दें यहाँ फ़ी आपको बहुत कम मिलेगी with compare to other district या अदर यूनिवर्सिटी। आप यहाँ देख सकते हैं जो ये मेरठ कॉलेज मेरठ में है, यहाँ आप देख सकते हैं आठ सौ तिरसठ रुपये सिर्फ फीस है। इसका मतलब जो भी स्टूडेंट थोड़े से इकोनॉमिकली वीक है उनके लिए बेस्ट अपॉर्चुनिटी है। अगर आप अच्छा मार्क्स लाते हैं आप मेरठ में एडमिशन ले सकते हैं। उसके बाद यहाँ आप देख सकते हैं कि ग्यारह सौ रुपये फ़ी का भी कॉलेजेस हैं, तो उस वाइज भी आप देख लेंगे तो आपको बता दें मेरठ आपके लिए बेस्ट ऑप्शन हो सकता है जो स्टूडेंट्स यहाँ बिलोंग करते हैं या इजीली एडमिशन ले सकते हैं। अब उसके बाद हम लोग देख लेते हैं बाकी और कॉलेजेस को आप देख लीजिएगा। फीमेल है Shaheed Mangal Pandey government girls degree college जो है ये भी है मेरठ में ही, जिसमें सत्तर सीटें हैं। आपको यहाँ देख सकते हैं सीटें, और आप चाहें तो इसका स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं। उसके बाद हम लोग देखेंगे B R Ambedkar Agra university के बारे में। हाँ।
आपको बता दें इस यूनिवर्सिटी का नाम आगरा, पुराना नाम जो है वो आगरा विश्वविद्यालय, आगरा यूनिवर्सिटी भी है। बाकी इसका जो ऑफिशियल नेम है B R Ambedkar Agra university. यहाँ आप देख सकते हैं कि ढेर सारे एडेड कॉलेजेस हैं, तो ये उन स्टूडेंट्स के लिए अच्छा है जो लोग इस लोकेलिटी से आते हैं, ठीक है। तो आप यहाँ देख सकते हैं A K college Shikohabad, B D की कॉलेज, बी डी के कॉलेज जो है वो है आगरा में, डी एस कॉलेज है अलीगढ़ में, और उसके बाद के आर गर्ल्स कॉलेज है मथुरा में, K R teachers training college है मथुरा में, K M R C M college है मनी मैनपुरी में, P C Bagla P G college जो है हाथरस में है, आर बी एस कॉलेज आगरा में है, एस बी कॉलेज अलीगढ़ में है, और श्रीमती बी डी जैन कॉलेज जो है वो आगरा में है, और टी आर के कॉलेज जो है अलीगढ़ में। यहाँ आप देख सकते हैं कि ये सभी एडेड नेचर के हैं, कुछ फीमेल हैं, आप यहाँ देख सकते हैं, इसमें लगभग हमें पांच फीमेल कॉलेजेस दिख रहे हैं, बाकी को एजुकेशनल है। seats आप देख सकते हैं, फ़ी लगभग पाँच हज़ार से पाँच हज़ार से छः हज़ार के बीच में है इस आगरा विश्वविद्यालय के एडेड कॉलेजेस की। तो ये हो गई आगरा विश्वविद्यालय की बात। अब हम लोग देख लेते हैं नेक्स्ट। नेक्स्ट में हम लोग बात करेंगे पूर्वांचल यूनिवर्सिटी के बारे में। वीर बहादुर सिंह पूर्वांचल यूनिवर्सिटी या पूर्वांचल विश्वविद्यालय के नाम से आप जानते हैं। यहाँ आप देख सकते हैं कि कितने गांधी स्मारक पीजी कॉलेज समोदपुर है, हंडिया पीजी कॉलेज हंडिया इलाहाबाद में है, मड़ियाहू पीजी कॉलेज जो है वो मड़ियाहू जैनपुर में है, जौनपुर में है, ठीक है। नागरिक डिग्री कॉलेज जो है जंगिया जौनपुर में है। उसके बाद राजा हरपाल सिंह महाविद्यालय जो है, राजा श्री कृष्ण दत्त जो है, और Shibli national PG college, Shibli national PG college, ये दो कॉलेजेस हैं। यहाँ पे seats आप देख सकते हैं, एक माइनॉरिटी के लिए है, एक ओपन फॉर ऑल है। और स्नातक स्नातकोत्तर जो है वो महाविद्यालय गाजीपुर में, श्री अग्रसेन महिला पीजी कॉलेज या महिला महाविद्यालय, श्री दुर्गा जी पीजी कॉलेज जो है चंदेश्वर आजमगढ़ में है, श्री गांधी स्मारक पीजी कॉलेज मलतरी आजमगढ़ में ये भी है, श्री गणेश राय पीजी कॉलेज जो है ये है, ये भी जौनपुर में। आप देख सकते हैं सभी एडेड है, सभी को एजुकेशनल है। फ़ी आप देख सकते हैं, मिनिमम आपको यहाँ एक फ़ी मिलेगी वो है दो हज़ार आठ सौ अंठावन रुपये है। और उसके बाद जो यहाँ इसमें मैक्सिमम आपको एफिलिएटेड में मिलेगी वो मुझे जहाँ तक दिख रहा है ये पाँच हज़ार चार सौ पच्चीस रुपये है। तो जो भी स्टूडेंट्स यहाँ से बिलोंग करते हैं वो यहाँ पे जाके पता भी कर सकते हैं। अगर आपको नाम पता चल जा रहा है तो आप उनकी लोकेशन या फ़ोन नंबर से भी कांटेक्ट कर सकते हैं और फ़ी जान सकते हैं डिटेल में। अब उसके बाद।
हम लोग बुंदेलखंड यूनिवर्सिटी की बात करेंगे। तो बुंदेलखंड यूनिवर्सिटी में आप देख सकते हैं काफ़ी कम कॉलेजेस हैं, आप लगभग छः एडेड कॉलेज हैं। उसमें नाम आप देख सकते हैं, अटारा पीजी कॉलेज जो है अटारा बांदा में है, फिर ये ब्रह्मानंद महाविद्यालय है, ये राठ में है, ठीक है। बुंदेलखंड कॉलेज झांसी में है, दयानंद वैदिक कॉलेज जो है वो उरई जालौन में है, गांधी महाविद्यालय उरई में है, और पीटीजेएल एंड मतलब जवाहरलाल नेहरू कॉलेज बांदा में है। आप देख सकते हैं ये सभी एडेड हैं और यहाँ पे को एजुकेशनल है। उसके साथ ही seats आप देख सकते हैं काफ़ी कम है। और जो पहला पहला वाला स्लॉट है आपको पता हो गया कि ये आर्ट्स एंड कॉमर्स का है, दूसरा साइंस का है। यहाँ आप देख सकते हैं मिनिमम जो है वो ग्यारह सौ इकतीस रुपये फीस से लेकर मैक्सिमम आपको फाइव थाउजेंड एडेड में मिलेगी। तो जो भी स्टूडेंट्स यहाँ से बिलोंग करते हैं वो इसे देख सकते हैं, समझ सकते हैं। उसके बाद हम लोग देख नेक्स्ट देख लेते हैं, रोहेलखंड यूनिवर्सिटी के बारे में देख लेते हैं। आई होप आप लोगों को सही दिख रहा होगा, अगर नहीं दिख रहा है तो मैं पढ़ दूंगा एक बार। बरेली कॉलेज जो है वो बरेली में ही है और यहाँ पे आप देख सकते हैं पचासी सीटें आर्ट्स आर्ट्स एंड कॉमर्स की है, पंद्रह साइंस की है, छः हज़ार आठ सौ बत्तीस रुपये यहाँ फ़ी लगेगी आपकी। मैं कॉलेजेस पढ़ दे रहा हूँ। दयानंद आर्य कन्या पीजी कॉलेज जो है मुरादाबाद में है, Gokul Das Hindu girls degree college जो है ये भी मुरादाबाद में है, हिंदू कॉलेज मुरादाबाद में है, और बाकी ये रोहेलखंड जो है ये मेन कैंपस है। आप सभी लोगों को मैंने पिछली वीडियो में एक में बताया भी था। नवल किशोर भारतीय मुंसिल महिला महाविद्यालय जो है, महिला कॉलेज जो है चंदौसी में है, नेहरू मेमोरियल शिव नारायण दास कॉलेज जो है वो है बदायूं में है, और सौभाग्यवती बाई दानी महाविद्यालय जो है महा या महिला कॉलेज कह सकते हैं वो है स्वामी सुखदेवानंद कॉलेज जो है। उसके बाद है वर्धमान कॉलेज बिजनौर में। ये कॉलेजेस की लिस्ट है, यहाँ आप देख सकते हैं इसमें लगभग चार मुझे फीमेल फीमेल कॉलेजेस दिख रहे हैं, बाकी ओपन फॉर ऑल है। यहाँ आप देख सकते हैं, यहाँ की अगर हम बात करें तो मिनिमम जो फ़ी है वो है तेरह सौ तिरालीस रुपये फीमेल के लिए, और मैक्सिमम जो फ़ी है वो थ्री थाउजेंड थर्टी थाउजेंड भी जाती है, जो कि मेन कैंपस में है। ये मैंने बताया था रोहेलखंड यूनिवर्सिटी के मेन कैंपस में। इसके आगे हम लोग देख लेते हैं, हाँ ये भी एक जो है ये भी रोहेलखंड से ही एफिलिएटेड है। गवर्नमेंट जो है गवर्नमेंट कॉलेज है, रजा पीजी कॉलेज जो है ये रामपुर में है, को एजुकेशन को एजुकेशन है ये भी। चालीस सीटें आर्ट्स एंड कॉमर्स स्टूडेंट्स के लिए, दस है साइंस के लिए, उन्नीस सौ आठ रुपये फ़ी है यहाँ की। ये गवर्नमेंट नेचर का है, आप ये देख सकते हैं, एक सिंगल गवर्नमेंट नेचर का कॉलेज है वहाँ पे। अब हम लोग बात करेंगे नेक्स्ट यूनिवर्सिटी की।
जैसा कि आप लोग देख सकते हैं, सिद्धार्थ यूनिवर्सिटी कपिलवस्तु सिद्धार्थ विश्वविद्यालय सिद्धार्थ नगर में सिचुएटेड है। इस यूनिवर्सिटी में अगर हम लोग देखें कि कितने एफिलिएटेड हैं तो वो पाँच हैं। H R P G college जो है खलीलाबाद में है, जवाहरलाल नेहरू स्मारक पीजी कॉलेज जो है वो महाराजगंज में है, उसके बाद M L K P G college जो है वो बलरामपुर में है, और रतन सेन डिग्री कॉलेज बंसी सिद्धार्थ नगर में ही मिल जाएगा आपको, और शिवपति स्नातकोत्तर जो महाविद्यालय है आ, ये आप देख सकते हैं, ये भी सिद्धार्थ नगर में ही सिचुएटेड है। ये सभी एडेड है, को एजुकेशनल है, और सबकी फ़ी जो है वो फाइव थाउजेंड रुपीज़ है। seats आप देख सकते हैं या इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। उसके बाद हम लोग बात करेंगे, आप यहाँ देख सकते हैं ये है यूनिवर्सिटी हमारी छत्रपति साहू जी महाराज कानपुर यूनिवर्सिटी, या इसको कानपुर विश्वविद्यालय के नाम से भी आप जानते हैं, जो कि कानपुर में है। यहाँ आप देख सकते हैं ढेर सारे कॉलेजेस हैं और आप यहाँ एक देख सकते हैं, और ये वो यूनिवर्सिटी है जहाँ सबसे ज़्यादा एफिलिएटेड एडेड कॉलेज है। यहाँ आप देख सकते हैं A N D training A N D teachers training college जो कि सीतापुर में है, आचार्य नरेंद्र देव नगर निगम महिला महाविद्यालय आप ये देख सकते हैं, अकबरपुर डिग्री कॉलेज अकबरपुर में है, चौधरी चरण सिंह डिग्री कॉलेज है, डीएवी ट्रेनिंग पीजी कॉलेज कान कानपुर में, डीबीएस कॉलेज जो है गोविंद नगर कानपुर में है, डीएसएन कॉलेज जो है उन्नाव में है, दयानंद डिग्री पीजी कॉलेज जो है ये भी कानपुर में है, Dayanand women's degree training college है, फिरोज गांधी कॉलेज है कच कचहरी रोड रायबरेली है, हलीम मुस्लिम पीजी कॉलेज है जो कि ये भी कानपुर में है, हिंदू कन्या महाविद्यालय जो है आई हॉस्पिटल के नियर है सीतापुर में, और महिला महाविद्यालय जो है ये है ब्लॉक किदवई नगर किदवई नगर कानपुर में। आप देख सकते हैं सभी एडेड है, कुछ इसमें फीमेल्स के लिए है, मैं दिखा दे रहा हूँ आपको। यहाँ ओनली फॉर मेल्स हैं, डीबीएस कॉलेज गोविंद नगर, ये पहला ऐसा कॉलेज है जहाँ दिख रहा है कि ये मेल के लिए ओनली फॉर, बाकी सारे फीमेल है। फ़ी आप देख सकते हैं, तो आपको मैं यहाँ बता सकता हूँ कि मिनिमम जो फ़ी यहाँ आपको दिख रही है वो तीन हज़ार दो सौ तेरह है और मैक्सिमम जो जाएगी वो है बारह हज़ार रुपये भी फ़ी जाएगी, ठीक है। तो ये आप ध्यान रखिएगा, कानपुर विश्वविद्यालय से एफिलिएटेड ये सब डिग्री एडेड कॉलेजेस थे बीएड के लिए। उसके बाद इसी में देखिए, ये इसी में है का, कानपुर विश्वविद्यालय में ही है professor H N Mishra college of education जो है विजेंद्र नगर स्वरूप पार्क आर्य नगर जो है कानपुर में, Shri Narayan girls PG college है, तिलक डिग्री कॉलेज है, वीएसएसडी कॉलेज है नवाबगंज कानपुर में, आ, फिर है युवराज दत्त पीजी कॉलेज जो है जयदेव नगर में है, Maharana Pratap government PG college जो है हरदोई में है। ये भी कानपुर यूनिवर्सिटी से ही एफिलिएटेड है, इसका ध्यान दीजिएगा, जो अभी हमने पिछले देख पिछले वाले स्लाइड में देखा।
यहाँ आप देख सकते हैं ये एडेड है। एक गवर्नमेंट है, वो है Maharana Pratap government PG college Hardoi में। ये आप सीट आप seats भी देख सकते हैं, फ़ी देख सकते हैं। तो यहाँ एक ग्यारह सौ चौरासी रुपये फ़ी है मिनिमम और मैक्सिमम जो यहाँ है पाँच हज़ार दो सौ बत्तीस रुपये फ़ीस है। तो ये हमने देखा कानपुर का। अब हम लोग देख लेते हैं जननायक चंद्रशेखर यूनिवर्सिटी जो है उसके बारे में। आप सभी स्टूडेंट्स को बता दें, इसको चंद्रशेखर विश्वविद्यालय के नाम से जाना जाता है। ये नई यूनिवर्सिटी है, बलिया में है। इससे दो ही कॉलेज अभी एफिलिएटेड हैं और हो सकता है फ्यूचर में और बढ़ें तो जो फाइनल और लिस्ट आएगी या एक्स्ट्रा आएगी तो वो हम आपको अपडेट देते रहेंगे उसके बारे में। यहाँ देख सकते हैं सतीश चंद्र पीजी कॉलेज बलिया में है। दूसरा है Shri Murari Murli Manohar, sorry Shri Murli Manohar town PG college जो है वो है बलिया में। यही दो इससे एफिलिएटेड हैं और दोनों एडेड नेचर के हैं। आपको बता दें दोनों को एजुकेशनल हैं और सीट जो है वो 44 seats जो है वो आर्ट्स एंड कॉमर्स के लिए, छः साइंस के लिए और दूसरे में जो है वो अड़तीस है सेम आर्ट्स और साइंस के लिए बारह। फ़ी आप देख सकते हैं छः हज़ार चार सौ बारह रुपये फ़ी लगती है। उसके बाद हम लोग बात करेंगे, आप देख सकते हैं प्रोफेसर आ, इस यूनिवर्सिटी का नाम है प्रोफेसर राजेंद्र सिंह रज्जू भैया के नाम से है और इसका एक और नाम है इलाहाबाद स्टेट यूनिवर्सिटी, इलाहा इलाहाबाद राज्य विश्वविद्यालय। आपको बता दें इलाहाबाद एक और यूनिवर्सिटी है, वो सेंट्रल है, उसको मत सोचिएगा, ये राज्य विश्वविद्यालय नया विश्वविद्यालय है। और वहाँ से आप देख सकते हैं ये टोटल चार एफिलिएटेड एडेड कॉलेजेस हैं, जिसमें हम नाम आपको बता दे रहे हैं डॉक्टर राजेश्वरी सेवा सेवाश्रम महाविद्यालय जो है, फिर एमडीपीजी कॉलेज जो है प्रतापगढ़ में है। जो भी समझ में नहीं आएगा आप लोग कमेंट में पूछ सकते हैं कि सर इस वाले एफिलिएटेड में कौन सा नाम बताए हैं, तो मैं उसको कमेंट में आपको आंसर दिला दूंगा या आपकी क्वेरीज वहाँ पे सॉल्व हो जाएगी। मदन मोहन मा मदन मोहन मालवीय पीजी कॉलेज जो है वो है आप देख सकते हैं प्रतापगढ़ में। और साधारण डिग्री कॉलेज जो है ये भी आपका लगभग आप फतेहपुर में है, ये आप देख सकते हैं। ये एडेड कॉलेज हैं चारों और इनकी मिनिमम fees जो है वो तेरह सौ पचास रुपये है और काफ़ी कम फीस है। एक है जो मैक्सिमम फीस है वो उनतीस सौ एक रुपये है, तो बहुत ही कम फी है, तो आप इसको भी देख सकते हैं। उसके बाद ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती यूनिवर्सिटी जो है, आपको बता दें लैंग्वेज यूनिवर्सिटी है, ठीक है। यहाँ सिर्फ इसी के मेन कैंपस में चलता है, जिसमें आपको मिलते हैं आर्ट्स एंड कॉमर्स में चालीस सीटें और साइंस में साठ सीटें मिलती है। तो साइंस में ज़्यादा सीटें यहाँ मिल जाएंगी आपको। फी जो है वो तेईस हज़ार रुपये के अप्रॉक्स है। तो ये बात हो गई ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती यूनिवर्सिटी की। आ, उसके बाद है, उसके बाद हम लोग लास्ट में दो यूनिवर्सिटी के बारे में देखेंगे।
हाँ यहाँ आप देख सकते हैं संपूर्णानंद संस्कृत विश्वविद्यालय। आपको बता दें संपूर्णानंद जो है वहाँ पे सिर्फ लैंग्वेजेस से ही स्टूडेंट्स पढ़ाई करते हैं, मतलब जिनको संस्कृत लैंग्वेज से पढ़ना, आर्ट्स में भी जो संस्कृत लैंग्वेज से पढ़ना चाहते हैं उससे एफिलिएटेड आप देख सकते हैं। ये तो मेन कैंपस ही है, ठीक है, ये मेन कैंपस की seats है। ये आ, ये वाराणसी में सिचुएटेड है ये यूनिवर्सिटी, ठीक है। उसके बाद कुछ Aided College हैं, जैसे कुछ वो श्री आदर्श भारतीय संस्कृत जो है ये महाविद्यालय है, ये खेतासराय जौनपुर में है। उसके बाद श्री महावीर विश्व विश्व विद्यापीठ जो है ये है न्यू दिल्ली में, ये इससे एफिलिएटेड है। उसके बाद श्री सच्चा अध्यात्म संस्कृत महाविद्यालय जो है ये इलाहाबाद में है। उसके बाद है श्री संकीर्तन ब्रह्मचारी आश्रम जो है वो संस्कृत महाविद्यालय जो है झूसी में इलाहाबाद में ही है। उसके बाद एक श्रीमद परमहंस संस्कृत महाविद्यालय जो कि है अमेठी में, आप देख सकते हैं ये एडेड है। आपको फिर बता दूं मैं एक बार कि यहाँ वही स्टूडेंट्स एडमिशन लेते हैं जिनके ग्रेजुएशन में संस्कृत है और जो बीएड संस्कृत से करना चाहते हैं। यहाँ फीस आप देख सकते हैं पाँच हज़ार है, मैक्सिमम की पाँच हज़ार है, एक की पंद्रह हज़ार रुपये है। बाकी पचास पचास सीटें आपको मिलती हैं आर्ट्स स्ट्रीम में, यहाँ साइंस स्ट्रीम नहीं है। उसके बाद लास्ट यूनिवर्सिटी जो है हमारी, जो हमारी लास्ट यूनिवर्सिटी है वो है गौतम बुद्ध यूनिवर्सिटी नोएडा में है। आपको मैंने बताया भी था पिछली वीडियो में कि यहाँ इसके मेन कैंपस में ही सिर्फ सीटें हैं। आप देख सकते हैं कि पचास सीटें हैं और फ़ी जो है वो पचास हज़ार रुपये है और यहाँ पे सिर्फ आर्ट्स स्ट्रीम से ही चलता है यहाँ पे बीएड। तो ये ओवरऑल हमने हम लोगों ने आज की वीडियो में बात किया, सोलह यूनिवर्सिटी के बारे में बात किया। आपको बता दें कि ओवरऑल तो अभी उन्नीस यूनिवर्सिटी हुई है फ्यूचर में, लेकिन अभी ऑफिशियली जो है कोई डेटा नहीं आया है कि जो प्लस तीन यूनिवर्सिटी हैं उसके एफिलिएटेड कॉलेजेस का। तो जैसे ही कोई नया डेटा आएगा आप लोगों को इन्फॉर्मेशन दे दी जाएगी। I hope आपको जानकारी समझ में आई होगी। मैं फिर से बता दूं कि यहाँ पे एक चीज़ आपको बता दें कि जितनी सीटें मैंने बताई उसमें इसकी एडिशनल टेन परसेंट जो है वो ई डब्ल्यू एस होगी। ई डब्ल्यू एस की जो होगी वो टेन परसेंट होगी, लेकिन एडिशनल होगी, वो गिवन नहीं है। मतलब अगर यहाँ गौतम बुद्ध यूनिवर्सिटी में पचास सीटें हैं तो यहाँ टोटल जो होगा एडमिशन वो पचपन होगा, यहाँ जो प्लस पाँच एडमिशन होगा वो होगा ई डब्ल्यू एस का। तो इसका आप लोग ध्यान रखिएगा। तो I hope आपको इस वीडियो में जो मैंने बताया आप लोगों को समझ में आया होगा। आ, ये काफ़ी टाइम लगा इसको बनाने में, हमारी टीम ने काफ़ी मेहनत की है आप लोगों के लिए और काफ़ी डिमांडिंग वीडियो थी और साथ ही साथ बहुत ही इम्पॉर्टेंट पॉइंट्स थे इसमें जो कि आप लोगों को बताना था हमें। आ, आप देख सकते हैं।
यहाँ से हमने शुरू किया था। तो आई होप आपको UP BEd college list समझ में आई होगी। वहाँ आपने एडेड और गवर्नमेंट नेचर के कॉलेजेस देखे होंगे, जिनका नाम मैंने पढ़ा वो तो आप जान गए। बाकी आप खुद भी देख सकते हैं, उस यूनिवर्सिटी पे स्टॉप करके देख सकते हैं। बाकी डिस्क्रिप्शन में जो भी इससे Important Links होंगे वो आपको प्रोवाइड करा दिए जाएंगे, वहाँ जाके देख लीजिएगा। और कोई आपके सुझाव हो या किसी और टॉपिक पे वीडियो चाहिए तो वो भी आप कमेंट में लिख सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में और भी अपडेट्स और क्लासेस के साथ। तब तक के लिए bye bye, take care and keep watching.